Hello guys, this is Naveed Electration और आज के इस वीडियो में आप सबको बताने वाला हूं मैं, चाहे आपके पास बाइक हो, ऑटो हो, कार, लारी, ट्रक, बस, कोई भी गाड़ी हो, आप सबके लिए इम्पोर्टेंट है ये। पर कहीं ना कहीं बाइक वालों के लिए खैर ना हो सके, क्यों बोल तो आज से 10-12 साल पहले की बात करें तो बाइक में भी क्या है, एसिड वाली battery आया करती थी, मतलब उसको एसिड डाल के battery को चार्जिंग लगा के इस्तेमाल करते थे। पर अभी एक 10-12 साल से क्या है, उसको पूरी तरह से रिप्लेस कर दिए और ड्राई battery आ रही है। ड्राई battery की खासियत क्या है, जब तक ये चला चला और जब ख़राब हो गया तो कोई ऑप्शन नहीं रहता, आपको बस फेंक दो, स्क्रैप के नीचे चले आता। उसके अलावा अब मान लो ऑटो हो गया, lorry, tractor, car, Bolero, SUV या बस, कोई भी बड़ी गाड़ी है आपके पास, तो आप सबके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी देखो समर चालू हो गया, गर्मियाँ चालू हो गई, तो आपको चाहे इंजन को ऑयल होने दो या रेडिएटर का पानी या फिर battery का एसिड, ये तीनों चीज़ों को आपको बराबर मेंटेन करना है, या फिर आपकी गाड़ी में बहुत सारी दिक्कतें आना शुरू करती। तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देख लो, आपके जो भी battery का मेंटेनेंस है और जो भी उसका मतलब battery में पानी डालना हो या पानी को बदलना हो, तो बहुत बहुत आसान तरीके से आपको समझाने वाला हूँ मैं। आपको कोई इलेक्ट्रिशियन के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप किसी इलेक्ट्रिशियन से कराना चाह रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, या फिर इस वीडियो को कंप्लीट देख लो, आपको हंड्रेड परसेंट मैं क्लियर कर दूंगा कि battery में पानी कितना रहना चाहिए और कैसा डालते, क्या करते। ओके, तो इसमें battery का पानी चेक करने के लिए भी बहुत से ऑप्शन है। आपके पास हाइड्रोमीटर मिल जाता, अगर आप चाहे तो हाइड्रोमीटर से चेक कर सकते हैं, पर आपको मोटे मोटे अल्फाज में बता दूँ मैं तो सबसे पहले आपको करना क्या है, battery का जो भी battery आपको पास ले लेना है, ढक्कन। battery का ढक्कन खोलने के बाद आपको क्या करना है, लाइट अपने सेल का लाइट चालू करके ऊपर से देखो कि अगर battery के अंदर मतलब छः होल्स रहते, छः में से एक होल का मतलब छः होल है ना, तो छः होलों में क्या छः सेल रहते, एक भी सेल का पानी अगर मान लो ब्लॉक हो गया, काला हो गया, तो समझ जाओ आपका battery फेल हो गया। हो सकता दो चार दिन आठ दिन अच्छा चले, पर आपका battery हंड्रेड परसेंट फेल हो गया। battery का जो पानी है वो काला नहीं होना। ओके, अगर काला हो गया तो battery फेल हो गया बोले। अगर आप किसी इलेक्ट्रिशियन के पास भी जाएंगे ना तो वो मल्टीमीटर से देखेंगे या फिर हाइड्रोमीटर से चेक करके आपको बताएंगे। पर अगर आप घर बैठे मालूम करना है तो करना कुछ भी नहीं है, बस आपको छः जो उसके छः के छः कैप से खोल लेना है। खोलने के बाद आपको क्या करना, बस टॉर्च मार के देख लो कि पानी बराबर से सफ़ेद मतलब वाइट जो पानी का जो रेगुलर कलर है अगर है तो ओके, battery आपका अच्छा है। या कोई एक भी सेल अगर काला हो गया मतलब अंदर का पानी ब्लैक हो गया तो समझ लो आपका battery ख़त्म हो गया। या फिर ये तो हो गया battery अच्छी है या बुरी है पहचानने का। अब जो आपकी battery रेगुलर है, मान लो battery आप आज डालें या इस महीने या आज से एक दो चार महीने पिछले मतलब एक दो महीने बैक आप नई battery लगाए, तो आपको क्या पानी मेंटेन करना रहता है उसको। और ये समर के दिनों में तो आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि battery का जो एसिड है एक लेवल तक मेंटेन करें। उसके लिए क्या करना है आपको, कोई भी हो, चाहे ऑटो, कार, लारी, कोई भी battery, 22 का छोटा battery हो या 150 का बड़ा battery हो, या आपके पास इन्वर्टर भी हो घर में, सबके लिए सेम प्रोसेस है। करना कुछ भी नहीं है, बस आपको ऊपर का जो battery का कैप से खोल लेना है। खोलने के बाद आपको टॉर्च मार के देखो या फिर ऐसे भी दिख जाता। देखने के बाद आपको क्या करना है, कभी कभार क्या होता किसी एक आध सेल में बहुत कम हो जाता पानी, तो उसके लिए आपको क्या करना है, बस ऊपर से एक दो दो इंच कम रखना है। मतलब मान लो अब ये battery का हमारा एज हो गया ऊपर का छत, ढक्कन खोले, खोलने के बाद देख सकते हैं एक दो दो इंच मतलब इतना गैप होना, इतना गैप रख के क्या है, अगर पानी कम लगो या ज़्यादा लगो, मगर आपको फुल करना नहीं है, ओवर फुल करना नहीं है। जैसे देखो किनली का हो गया, बिस्लरी का जो हमारा ड्रिंकिंग वाटर जो बॉटल वाटर बॉटल जो है उसमें देख सकते हैं आप ये बॉटल्स जो है ना पूरे के पूरे फिलअप नहीं होते, इतना गैप देते उसमें, क्यों बोले तो वो तो खैर पानी का हो गया, तो आपको सेम एज it is वैसे ही करना है, बैटरी में पूरा फिलअप नहीं करना है, बस आपको ऊपर से दो इंच कम रखना है। और एक बात, अगर आपका बैटरी रनिंग है और कंडीशन में है, अगर थोड़ा बहुत पानी कम है तो डिस्टिल वाटर डाल सकते हैं। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको एसिड इस्तेमाल करें। डिस्टिल वाटर में एसिड में बीस दस बीस रुपये का फ़र्क है, पर डिस्टिल वाटर भी कोई बुरा नहीं है, यूज़ कर सकते हैं, पर ज़्यादा बेहतर रहेगा कि आप एसिड को इस्तेमाल करें। ओके, तो अभी मैं आपको प्रैक्टिकल भी बताऊंगा इस वीडियो में, तो चलिए स्टार्ट करते वीडियो। सो ये देख सकते हैं मेरे पास है एक एक्साइड का बैटरी, और ये जो बैटरी है एक्साइड इको है, मतलब इको सिक्सटी, और यहाँ पे लिखा हुआ भी है, देख सकते हैं इको सिक्सटी एल। तो ये जो बैटरी है ये आमतौर पे अप्पे ऑटो में इस्तेमाल होती है, और ये जो बैटरी है और वो हम अप्पे ऑटो से ही खोले। तो ये बैटरी खोलने का मकसद क्या है, ये बैटरी हम नया इंस्टॉल करके पाँच छः महीने हो गए, पर अभी तक इसका पानी नहीं देखे हम कि पानी कम है या ज़्यादा है, तो उसके लिए आज हमको खोले। तो स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट बताऊंगा मैं इसको, आपको पानी चेक करने का तरीका और पानी को बदलना हो या फिर नया पानी डालना, सब आपको इस वीडियो में कंप्लीट मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके जो ऊपर के कैप्स है, मतलब ढक्कन देख सकते हैं छः ढक्कन है, तो छः के छः ढक्कनों को पहले खोल लेंगे इसके कैप्स में। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक या दो रुपये का बिल्ला जो काइन्स है, वो काइन की मदद से आपको देख सकते हैं कुछ इस तरह, बहुत आसान है खोलना, आराम से खोल सकते हैं आपको एक रुपया या दो रुपये के कैन से। अगर ऐसा नहीं खुल रहा तो कोई एक कटिंग प्लेयर या फिर इस तरह का न्यूज़ प्लेयर, कोई एक ऐसा अच्छा सा पकड़ने के लिए कोई एक प्लेयर ले लो। लेने के बाद देख सकते हैं अभी आप अपने स्क्रीन पे जैसा देख रहे हैं, बस ऐसा आपको फटाफट से खोल लेना है। तो हर बैटरी, चाहे कोई भी बैटरी छोटा हो या बड़ा हो, इसमें छः होल्स आते हैं। तो खोलने के बाद देखो फटाफट से खोल दिए हम लोग। खोलने के बाद ये इसके जो सारे छः के छः ढक्कन है कैप से, उसको बा, बाहर निकाल लेंगे। निकालने के बाद इसके अंदर पानी देखेंगे कि कम है या फिर बराबर है। तो देख सकते हैं यहाँ टॉर्च लगा के बता रहा मैं, कैमरे में सही से कैप्चर नहीं हो रहा। तो ये दूसरे वाले में कम है, और ये जो है दिख रहा है तीसरा, और ये देख सकते हैं ये फोर्थ, इसमें भी थोड़ा सा कम लग रहा है, और ये है फिफ्थ हो गया, और ये लास्ट का छः, तो इसमें तो बहुत कम है, मतलब ना के बराबर है। तो खैर ये था, देख सकते हैं जब अभी मैं आपको टॉर्च लगा के बता रहा, जब आप अपनी बैटरी को पानी के लिए खोलेंगे तो आपको कंप्लीट मतलब खुला आसानी से दिख जाता आपको। तो उसके लिए क्या करना है, देखो ऐसा कोई कोई लकड़ी ले लो तो दो इंच तक का आपको गैप रखना है ऊपर से, जो मैं स्टार्टिंग में बताया। या फिर देखो और एक चेक करने का मैं तरीका बताया, तो मेरे पास हाइड्रोमीटर है। तो सबसे पहले हाइड्रोमीटर में देखो कुछ इस तरह हम इसको पंच करें, दबाने के बाद वापस खींचेंगे तो अभी ये जो देख सकते हैं बैटरी से जो पानी बाहर आ रहा, ये पानी काला नहीं हुआ, मतलब रेगुलर है। पानी का आमतौर पे जो कलर रहता है वो ऐसा साफ़ है। इसका मतलब ये बैटरी का जो छः सेल है, तो ये छः सेल में से ये एक पहला सेल जो हम टेस्ट कर रहे हैं ये सेल ओके। अगर मान लीजिए इसमें अगर पानी काला हो जाता या ब्लैक कलर का हो जाता था तो ये सेल मतलब चले गया, ख़राब हो गया जैसा। तो अभी देख सकते हैं दूसरा सेल टेस्ट कर रहे हैं हम, तो ये भी पानी अच्छा है, काला नहीं हुआ। मतलब इसका मतलब क्या है, ये दोनों सेल अच्छे हैं हमारी बैटरी के। तो हम पूरे छः भी सेल टेस्ट करेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं अब हम तीसरा टेस्ट कर रहे हैं, तो देख देख सकते हैं, मैं आपको बोला था कि पानी कम होता तो यहाँ देखो आपके सामने मैं इसको प्रेस कर रहा, पर इसके पानी इसको नहीं लग रहा, मतलब इसमें बहुत कम हो गया पानी। और ये देख सकते ये है हमारा चौथा, तो देख सकते हैं ये चौथे का भी पानी साफ़ है। तो अभी आपको यहाँ पे ग्लास में दिख रहा होगा, देख सकते हैं इसमें मतलब पानी काला नहीं हुआ और कलर भी नहीं बदला, जो पानी का कलर है वही रहता, मतलब नॉर्मल कलर है। और इसमें देख सकते हैं यहाँ पे भी थोड़ा कम है, देख सकते हैं एयर आ रहा, मतलब इसमें पानी थोड़ा कम हो गया। मैं आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि दो से तीन महीने में आपको पानी टेस्ट करना है, मतलब चेक करना है। तो यहाँ देख सकते हैं ये भी पानी साफ़ है, मतलब ये भी सेल हमारा अभी प्रॉपरली काम कर रहा, ख़राब नहीं हुआ। और ये देख सकते हैं छठवां, इसमें पानी है पर, और जो देखो सेल का भी जो कलर है इसका हाइड्रोमीटर में वो भी बराबर। इसका मतलब क्या है, ये क्लियर हो गया कि इसके जो छः के छः सेल है अच्छे है, प्रॉपरली काम कर रहे हैं और आगे तक हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं और हमारा बैटरी चलने वाला है। अभी क्या करेंगे, आपका इसका ग्रेविटी टेस्ट करने का तरीका है। देखो ये आपको क्या है, सबसे पहले इसको पानी को इसके मीटर के अंदर ले लेना है। यहाँ देख सकते हैं आपको रेड आयर रेड कलर है और ब्लू कलर है। तो ये जो ब्लू कलर में यहाँ शायद आपको दिख रहा होगा बारह सौ पचास, तो ये जो पारा है ना ये बारह सौ पचास तक का डूबा होना, और जो ऊपर का रेड और ये ब्लू कलर जो देख रहे हैं आप, ये एसिड के ऊपर होना। अगर मान लो ये एसिड के अंदर ये पारा पूरा डूब गया तो आपका जो पानी के अंदर ग्रेविटी है वो ख़त्म हो गया, या तो आपको एसिड को बदलना पड़ता या फिर एसिड को अपनी सॉरी बैटरी को मशीन के ऊपर चार्जिंग करना पड़ता आपको। ओके, तो ये था टेस्टिंग पानी का। तो खैर अभी आपको क्या करना है, देख सकते हो मेरे पास एसिड है, तो यहाँ लिखा हुआ भी है बैटरी एसिड मिक्सचर। तो और एक भी ख़ास बात यहाँ लिखा हुआ है, देख सकते हैं नॉट फॉर ड्रिंकिंग, मतलब ये पीने का नहीं है, अगर आप पी लिए तो मतलब बहुत बुरा होने हो जाता। तो एक बार ऐसा हुआ भी था, तो मेरे दोस्त को गलती से पी लिया तो उसको खून के उल्टियाँ हो गए और बारह पंद्रह दिन हॉस्पिटल में भी रखना पड़ा था। तो खैर जो भी हो, अभी आपको बता दूँ मैं, देख सकते हैं ये एक तरीका है पानी डालने का आपको, मतलब ये नॉर्मल तरीका, आप डायरेक्ट ढक्कन खोलो उसका डाल दो, या फिर ये दूसरा एक तरीका है, ये जो ये जो देख रहे हैं आप मेरे पास, ये एयर रन का विजल है। तो मतलब हम लोग ज़्यादा इसको इस्तेमाल करते हैं दुकान में, कभी भी कोई भी बैटरी में पानी डालना है तो आपके पास अगर ये नहीं भी रहा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आप मेरे पास है इसलिए मैं आपको बता रहा कि अगर आपके पास भी ऐसा कोई जुगाड़ है तो अच्छी बात है, या फिर देख सकते हैं इसको निकाल दो। और यही जो अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं आप ऐसा रेगुलर, बस आपको करना क्या है, जब पानी डाल रहे हो तो आपको ऊपर से थोड़ा सा नज़र रखना है कि पानी ओवरफुल ना हो। मैं अभी स्टार्टिंग में आपको बॉटल का मिसाल दिया था, मतलब ऊपर से दो इंच कम रहना पानी, ओके, पूरा का पूरा फ्लब नहीं होना सेल। तो ये देख सकते हैं तीन होल कंप्लीट हो गए, और ये जो देख रहे हैं आप ये चौथा है, तो चौथे में भी सेम एज इट इज़. तो अभी आपको ये देखो पाँचवा, तो सेम एज इट इज़ करना है, बस आपको ऊपर से थोड़ा सा देख लेना है कि पानी ओवरफुल ना हो, ओके। ऊपर से दो या थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भी हो तो चलता, पर आपको दो इंच एवरेज समझ के चलना है। तो देख सकते छः के छः जो होल्स थे, मतलब जो छः के छः सेल है, छः जनों में भी देख सकते हैं यहाँ पे एक, ये दो, और देख सकते हैं तीसरा। अभी आपको टार्च मारने से थोड़ा सा पानी में आपको देख सकते हैं लाइट का रिफ्लेक्ट दिख रहा है, चौथा देख सकते हैं ये हो गया हमारा पाँच, और ये हो गया लास्ट का सिक्स नंबर पे छठवां। ओके, तो क्या करें हम लोग, पूरे के पूरे छः जो होल्स थे छः के छः होलों में पानी चढ़ा दिए, मतलब एसिड को डाल दिया हम लोग, थोड़ा सा कम था इसलिए डाल दिया। अभी आपको क्या करना है, और यहाँ देख सकते हैं ये जो इसका एड्ज है, एड्ज मतलब जो इसका ऊपर का छत है, एक इंच ऑलरेडी देख सकते हैं यहाँ पे एक इंच का गैप है ये, मतलब ऑलरेडी आपको ये जो छत दिख रहा है आपको एक इंच यहाँ पे है और एक इंच कम कर लेना है अंदर से। ओके, उसके बाद जो सारे के सारे छः कैप्स खोले थे हम, हर battery को अलग अलग रहते हैं, किसी battery को पैसे एक रुपये के बिल्ले से खोलते, किसी को डायरेक्ट भी खोल सकते हैं हम। तो खैर जो भी हो, ये था battery में पानी डालने का तरीका, तो एक गाइड था मेरे तरफ से। तो इस वीडियो में बस इतना ही। तो आपसे एक उम्मीद है और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना और इस वीडियो को उन दोस्तों के साथ शेयर करना जिसके पास चाहे कोई ऑटो, लारी, ट्रैक्टर, कार, कोई भी battery हो, सबके लिए सेम तरीका है मेंटेनेंस का, तो शेयर ज़रूर करना। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।